Good evening class five HolyChild School. तो आज एक्सरसाइज फाइव स्टार्ट करने से पहले हम कुछ एग्जांपल्स देखेंगे। तो हमसे पूछा गया है is 560 a common multiple of two, four and six. तो एक कॉमन मल्टीपल मतलब क्या? कॉमन मतलब जो सभी में है, सभी मतलब जो नंबर दिया हुआ है। तो हमको यहाँ पूछा है क्या 560 2 के, 4 के और 6 के टेबल में आता है कि नहीं। ठीक है, तो इसको करने के लिए हमारा तरीका क्या है, बहुत ही सरल तरीका है। हम करेंगे डिवाइड। क्या करेंगे? डिवाइड। 560 को 2 से डिवाइड किया, 4 से किया, 6 से किया। जैसे नॉर्मल डिवाइड करते वैसे ही करेंगे। तो सब में हम देख रहे हैं कि इसमें ज़ीरो रिमाइंडर आ गया, इसमें ज़ीरो आ गया, लेकिन इसमें ज़ीरो रिमाइंडर नहीं आया। ये पूरा पूरा एग्जैक्टली डिविजिबल नहीं है। तो 560 can be exactly divided by 2, 560 can be exactly divided by 4, 560 can not be exactly divided by 6। तो 562 का मल्टीपल है, 560 is a multiple of 2, 560 is a multiple of 4, 560 is not a multiple of 6। अगर रिमाइंडर आपका ज़ीरो आता है तो मल्टीपल है, दूसरा आता है तो मल्टीपल नहीं है। तो हम क्या बोलेंगे, तीनों का पूछा गया हमसे 2 4 6 का, तो हम लिखेंगे 560 is not a common multiple of 2 4 6। 2 4 6 तीनों का कॉमन मल्टीपल नहीं है, खाली 2 और 4 का है। अगर दो नंबर तो दोनों का होना चाहिए, तीन है तो तीनों का होना चाहिए। अगर तीनों का होता है तो भी हम बोलेंगे कि यस ये कॉमन मल्टीपल है। जैसे एक्सरसाइज 5 में देखो बेटा, 945 का आपको डिवाइड करना है, सॉरी आपसे पूछा गया 945 कॉमन मल्टीपल है कि नहीं 579 का। तो बिल्कुल ऊपर जैसे हमने एग्जाम्पल दिया वही प्रोसेस फॉलो करना है। आपको 5 से 945 को 5 से डिवाइड करना है, 945 को 7 से डिवाइड करना है, 9 से करना है। तो यहाँ अगर रिमाइंडर 0 आता है so 945 can be exactly divided, can be मतलब हो सकता है। अगर कोई नहीं होता तो कैन not लगाओगे, डैश में आप कैन not लिखोगे। तो अगर सब कैन बी है यानी सब हो रहे हैं डिवाइड, जीरो आ रहा है रिमाइंडर, तो यहाँ आपका यस होगा, इधर आप यस लिखोगे, अगर नहीं है तो नो लिखोगे। इसी तरीके से क्वेश्चन 2 के ए बी सी जो क्वेश्चन है बिल्कुल ऐसा ही प्रोसेस से आपको करना है। जैसे ऊपर एग्जाम्पल दिखाया था वैसे ही ये भी 1 वाला भी वैसे ही बताया गया ऊपर जैसे ही, बिल्कुल इसी तरीके आपको करना है। थोड़ा समय लगे आपको लेकिन ध्यान से करना है, ठीक है। Thank you very much.